Hi, good morning everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई live trading video में। सो, आज है फिफ्थ ऑफ अप्रैल, वेडनेसडे का दिन है एंड अभी 8:50 हो रहा है, अभी कुछ टाइम है मार्केट ओपन होने में। सो, चलिए सबसे पहले banknifty का एक बार प्री मार्केट analysis देख लेते हैं। वेल, हमने banknifty देखा है प्रीवियस सेशन में मार्केट cpr और प्रीवियस डे हाई के रेंज में ओपन हुई थी एंड वहां से कंटिन्यूसली ऊपर गई थी। अब इसमें क्या है, ये जो cpr है, ये वर्जिन cpr है, cpr टेस्ट नहीं हुआ है प्रीवियस trading सेशन, मतलब आज के दिन ये वाला cpr बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। सो, ये वाला जो ये वाला cpr है इसको मैं एक बार मार्क कर देता हूँ, because ये मैंने I think कुछ टाइम पहले भी वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि जो वर्जिन cpr होता है that acts as a very important support या रेसिस्टेंस। और मैंने अभी एसजीएक्स nifty देखा है वो स्लाइटली नेगेटिव चल रहा है and around I think slightly 50-60 points negative चल रहा है, जिसका मतलब बहुत ज्यादा चांस है कि हमारी मार्केट भी गैप डाउन ओपन होने वाली है। एंड ग्लोबल मार्केट भी मैंने देखी है तो स्लाइटली थोड़ी नेगेटिव ही चल रही है। सो वेल, ये जो ब्लू डॉटेड लाइन है ये देख सकते हैं आप, ये आज का cpr रहने वाला है। अब मार्केट बहुत ज्यादा चांस है कि cpr में या cpr के नीचे खुल सकती है banknifty. एंड अब अगर ये cpr के नीचे खुलती है ना तो भी इसमें थोड़ा प्राइस एक्शन देख के हमें ट्रेड करना पड़ेगा, because immediately फिर यहाँ पे वर्जिन cpr का सपोर्ट भी है एंड ऊपर की तरफ एक बहुत अच्छी ट्रेड मिल सकती है मुझे, because previous day high and जो, जो मैंने लास्ट tradingvideo में भी बताया था कि ये जो गैप पेंडिंग है ये गैप फिल करने की कोशिश कर सकता है banknifty, जिसकी वजह से अगर प्रीवियस डे हाई ब्रेक होता है एंड nifty भी अगर सपोर्ट करता है, दोनों एक साथ प्रीवियस डे हाई अपने ब्रेक करते हैं, डेफिनेटली एक बहुत अच्छी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। वरना अगर शॉर्ट के लिए जाना है तो हमें थोड़ा देखना पड़ेगा कि क्या प्राइस एक्शन बन रहा है, उस हिसाब से फिर इसमें मैं ट्रेड करूंगा। तो अभी के लिए इसमें कुछ एक दो सेटअप्स हैं जो बहुत अच्छे आज बन सकते हैं, बट वही है कि देखना पड़ेगा कि दोनों nifty banknifty दोनों को ही मुझे कंफर्मेशन देनी पड़ेगी, वो कंफर्मेशन मिलती है तो ही मैं इसमें ट्रेड करूंगा। और चलिए nifty का भी एक बार cpr आज का देख लेते हैं। सो nifty का cpr देखेंगे तो कंपैरेटिवली थोड़ा नैरो है as compare to banknifty, तो nifty में हमें एक बेटर ट्रेंडिंग ट्रेड मिल सकती है। अब अगर nifty भी गैप डाउन होता है तो बहुत ज्यादा चांस है कि cpr में या cpr के नीचे भी खुले nifty, एंड अगर cpr के नीचे खुलता है then अब इसमें आप देखेंगे तो इसमें वर्जिन cpr नहीं है, तो cpr के नीचे खुलता है तो वहां पे एक शॉर्ट की ट्रेड ली जा सकती है। वरना अगर ऊपर जाना है देन प्रीवियस डे हाई अगर ब्रेक होता है nifty banknifty दोनों में लॉन्ग की भी ट्रेड ली जा सकती है, एक बहुत अच्छा चांस हो सकता है। सो लेट्स सी कैसा जाता है। अभी कुछ टाइम है मार्केट ओपन होने में, आप वीडियो के एंड तक बने रहिए। जो भी मैं ट्रेड लूंगा वो आपको मैं पूरा लॉजिक समझाऊंगा कि मैंने ट्रेड क्यों ली है। सो 9:30 अपडेट, वेल अभी एग्जैक्टली 9:33 हो रहा है एंड फाइनली मैंने एक ट्रेड ले ली है। वेल, uh, सबसे पहले मैं बता दूं मैंने ट्रेड क्या लिया है। मैंने banknifty में ट्रेड ली है। जो ये ग्रीन कैंडल है एग्जैक्टली इसके एंड पे नाइन, uh, जो ये 925 की कैंडल आप देख सकते हैं, इसके एग्जैक्टली एंड पे मैंने एक ट्रेड लिया है। सबसे पहले मैं आपको ऑर्डर बुक दिखा देता हूँ, इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ।
सो रिफ्रेश करके देखेंगे। वेल, मैंने 40,900 का पुट ऑप्शन सेल किया है। तो banknifty में मैंने टू टू लॉट्स में आज मैं ट्रेड कर रहा हूँ, जिसमें मैंने 40,900 का पुट ऑप्शन सेल किया है। एंड एग्जैक्ट टाइम में आप देख सकते हैं 9:30 पे एग्जैक्टली मैंने सेल किया है। एंड अभी आप करंट पोजीशन देखेंगे तो स्लाइट लॉस में चल रही है, अभी 190 पे चल रहा है ये। सो, इसका लॉजिक क्या था? वेल, मैं आपको दोनों दिखाता हूँ, nifty banknifty. सो आप ऑन द राइट हैंड जो आप देख रहे हैं वो banknifty का चार्ट है एंड लेफ्ट हैंड साइड पे जो आप देख रहे हैं चार्ट वो nifty का चार्ट है। वेल, मार्केट प्रीवियस डे जो हाई है उसके ऊपर ओपन हुई थी आज, एंड वहां से पहले मतलब प्रीवियस हाई से यहाँ पे सपोर्ट लिया है banknifty ने। वहीं on the same hand nifty ने भी प्रीवियस डे हाई पे सपोर्ट लिया है, वहां से ऊपर गई है। एंड अब ये चीज मैंने पहले ही डिस्कस कर रहा था कि ये जो गैप है 40,850 से लेके 41,200 जो मैंने पहले ही मार्क कर रखा था वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड अगर उसके ऊपर मार्केट जाती है, जो 40,850 की रेंज है अगर इसके ऊपर जाती है, एक बहुत अच्छा ऊपर की तरफ मूव कर सकती है, एटलीस्ट 41,200 तक, जो 400 450 पॉइंट की मूव है ऊपर की तरफ वो मूव कर सकती है, बिकॉज वो गैप है, जो गैप वो फिल करने की कोशिश कर सकती है banknifty. सो उसी लॉजिक के साथ मैंने यहाँ पे ट्रेड लिया है, जहां पे मैंने 9:30 पे एग्जैक्टली मैंने 40,900 का पुट ऑप्शन सेल किया है। वेल एक्चुअली मैं प्लान कर रहा था कि मैं 40,800 का पुट ऑप्शन सेल करूंगा for a safer side, because 40,900 एकदम एट द मनी हो जाता है। बट वही है ना कि ये जो, जो ये वाली ग्रीन कैंडल ये इतनी ज्यादा बड़ी बन गई कि 40,800 के ऑप्शन में प्रीमियम बचा ही नहीं, इसीलिए आ, मुझे 40,900 का ऑप्शन लेना पड़ा, जो मैंने 180 का सेल किया है। और अभी आप देख सकते हैं nifty banknifty दोनों ही अभी पॉजिटिव चल रहे हैं। एंड जब तक मार्केट प्रीवियस डे हाई है, जो आप येलो डॉटेड लाइन देख सकते हैं ये प्रीवियस डे हाई है, जब तक मार्केट प्रीवियस डे हाई के ऊपर है मुझे इसमें टेंशन लेने की बात नहीं है एंड मेरा इसमें स्टॉप लॉस हिट नहीं होने वाला है। अगर प्रीवियस डे हाई ब्रेक होता है नीचे की तरफ, देन इसमें थोड़ा मुझे कंसर्न होगा, थोड़ी वरी हो सकती है, लेकिन प्रीवियस डे हाई एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट ऐड करेगा, बिकॉज हमने पहली कैंडल भी देखी है, काफी अच्छा इसी लेवल से सपोर्ट लिया है ऊपर की तरफ। सो अभी लेट्स सी कैसा जाता है, आपको मैं पोजीशंस दिखा देता हूँ। सो पोजीशन आप देखेंगे तो अभी 183 चल रहा है, जो अभी 191 चल रहा था अभी वो 183 चल रहा है। सो ऑर्डर बुक दिखा के अब आपको एक बार मैं स्टॉप लॉस वगैरह का भी समझा देता हूँ। सो अब आप देखेंगे ना, आ, मैं आपको कैलकुलेटर में समझाता हूँ तो आपको ज़्यादा बेटर समझ आएगा। मैंने 180 का सेल किया है, अब 180 के हिसाब से मैंने स्टॉप लॉस कितना रखा है, मेरा स्टॉप लॉस है 225 पॉइंट्स। सो अब 225 माइनस 180, सो इसको आप देखेंगे तो 45 पॉइंट का मेरा इसमें एसएल मैंने रखा है। सो अगर ये वाली ट्रेड में मुझे स्टॉप लॉस हिट होता है, अगर ये ट्रेड मेरी डायरेक्शन के अगेंस्ट जाती है, इस ट्रेड में मुझे 45 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस होगा। अब 45 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस मतलब कितने रुपए हो गए वो, 45 इंटू 25।
into two, because आज मैं दो लॉट से ट्रेड कर रहा हूँ। सो ये हो जाता है two thousand two fifty rupees. So अगर ये ट्रेड में आज मुझे लॉस होता है देन मुझे इसमें two thousand two fifty rupees का लॉस होने वाला है, अगर ये ट्रेड में मुझे लॉस होता है तो। तो उसके हिसाब से मुझे टारगेट मेरा कितना होना चाहिए, टारगेट मैंने एटलीस्ट रखा है अबव 90 पॉइंट्स, कुछ भी हो जाए 90 पॉइंट्स के नीचे मैं अपना टारगेट इसमें बुक नहीं करूंगा। सो अगर आप, मैं आपको 90 पॉइंट के हिसाब से बताऊं, 90 पॉइंट्स इंटू 25, ये हो गया एक लॉट इंटू टू, तो मेरा 4500 का इसमें मुझे प्रॉफिट होना चाहिए। सो अब आप क्लियरली देख सकते हैं रिस्क रिवॉर्ड मैंने वन इस टू टू से तो, तो इसमें इसमें थोड़ा सा मैं ज्यादा रखूंगा। अगर इस ट्रेड में मुझे लॉस होता है देन 2250 रुपीज का मुझे इस ट्रेड में लॉस होगा, लेकिन अगर मुझे ये ट्रेड में प्रॉफिट होता है देन मेरी जो पोजीशन है वो एटलीस्ट 4500 से ऊपर जानी चाहिए, तो ही इसमें मैं अपना ट्रेड एग्जिट करूंगा, तो ही इसमें मैं टारगेट बुक करूंगा। सो अभी आप ये, ये करंट पोजीशन देख सकते हैं, अभी ये eighty seven, uh, seventy five rupees positive चल रहा है। सो अगर ये या तो two thousand two fifty rupees loss में जाए या वरना ये 4500 रुपीज से ज्यादा प्रॉफिट अगर आएगा तो ही इसमें मैं ट्रेड एग्जिट करूंगा, वरना I am not going to do anything. So 11:30 update. Well, सबसे पहले मैं बताऊं, मार्केट वही है, मार्केट कहीं भी नहीं जा रही एंड, uh, मतलब एक ही रेंज में banknifty कंसोलिडेट हो रही है, nifty फिर भी एक तरफ की मूव दिखा रही है। मैं आपको एक बार nifty दिखाता हूं। सो nifty अगर आप देखेंगे, वेल nifty ने एक तरफ की मूव दिखाई है एंड इस लेवल से फिर थोड़ा कंसोलिडेट हो रही है, लेकिन अच्छी खासी मूव दिखाई है ऊपर की तरफ। लेकिन वहीं अगर आप banknifty देखेंगे ना, banknifty की हालत बहुत ही खराब है बिकॉज कहीं भी मूव नहीं कर रही वो। सो, हमने इस कैंडल पे, मैंने इस कैंडल पे 9:30 की कैंडल पे मैंने ट्रेड ली थी एंड अभी मार्केट चल रही है स्लाइटली उसके नीचे, लेकिन ओवरऑल अगर मैं आपको अपनी पोजीशंस दिखाऊं सो अभी भी स्लाइटली नेगेटिव में है। वेल, मुझे यहाँ से एक्सपेक्टेड है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जानी चाहिए एंड अगर कंटिन्यूसली ऊपर जाती है तो ही इसमें हम अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हैं, बिकॉज अभी यहाँ से मार्केट स्लाइटली नीचे आई थी एंड जो प्रीवियस डे हाई का रेंज है वो ब्रेक कर दिया था नीचे की तरफ। यहाँ पे ऑलमोस्ट मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया था, मैंने 225 का स्टॉप लॉस डाला है एंड आई थिंक अराउंड 216 217 तक आ गया था प्रीमियम। बट वही है कि मैंने अपने रूल्स फॉलो किए, मैंने अपना रूल्स टाइट रखा हुआ है, उसको मैंने छेड़छाड़ नहीं की, जिसकी वजह से वापस, आ, मेरा लॉस थोड़ा कम हो गया, बिकॉज वापस मार्केट, आ, जो प्रीमियम है वो भी 186 पे चल रहा है, बिकॉज प्रीवियस डे जो हाई है उसके ऊपर वापस से क्लोज कर दिया मार्केट ने। सो, अभी मेरे को एक और, तो अभी मेरे को यही होप है कि मार्केट अब प्रीवियस डे हाई अपना ब्रेक नहीं करेगी नीचे की तरफ एंड यहाँ से ऊपर की तरफ कंटिन्यूस मूव कर सकती है। वेल, अगर मैं आपको दोनों nifty banknifty दिखाऊं सो आप देखेंगे वेल nifty कंपैरेटिवली आज ज्यादा बुलिश है as compare to banknifty. Banknifty अभी थोड़ी आ, मेरे को लग रहा है कि कंफ्यूज्ड है कि उसको ऊपर जाना ही नहीं जाना। वेल डेफिनेटली ये जो गैप बनाया है वो गैप तो डेफिनेटली फिल करेगी banknifty, पर वो देखने वाली बात है कि क्या आज ही फिल करेगी या फिर, या फिर आने वाले ट्रेडिंग सेशन में फिल करेगी। जो एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है banknifty के लिए वो है 40,935 का। वेल ये जो डेली रेसिस्टेंस है यही एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस ऐड कर रहा है, बिकॉज अगर मैं आपको ये बड़े चार्ट में दिखाऊं आप देखेंगे बार बार इसी लेवल पे मार्केट आ रही है, इसी लेवल से रेसिस्टेंस लेके फॉल कर रही है। अब अगर ये वाला लेवल जो है 40,935 का, अगर ये लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक होता है देन banknifty में बहुत अच्छी मूव आ सकती है एंड एटलीस्ट 41,100 तक की एटलीस्ट ढाई सौ से 300 पॉइंट की मूव यहाँ पे आ सकती है अगर ये वाला लेवल ब्रेक होता है डेली रेसिस्टेंस वाला। बट वो ये कि ये ब्रेक होना चाहिए, जब तक ये ब्रेक नहीं होता थोड़ा डाइसी रहेगी banknifty, ऊपर नीचे की मूव कर रही है एंड अभी भी मतलब अभी तक भी कुछ समझ नहीं आ रहा। आप देखेंगे तो 9:30 मैंने ट्रेड ली थी, अभी 11:30 हो रहा है, 2 घंटे से भी ज्यादा हो चुका है, लेकिन अभी भी मैं मतलब मैं प्राइस एक्शन देख के ये नहीं बता सकता कि मार्केट ऊपर जाएगी या नीचे, बिकॉज काफी ज्यादा कंफ्यूज्ड है banknifty अभी। वेल, ये वाला लेवल अगर ब्रेक होता है देन डेफिनेटली एक अच्छी खासी मूव आएगी ऊपर की तरफ। जब तक ये ब्रेक नहीं होता we will just have to wait. और यही चीज मैं बार बार अपनी वीडियो में भी बताता हूँ कि वेटिंग टाइम सबसे ज्यादा होता है अगर आप ट्रेडर बनना चाहते हैं तो, बिकॉज सिर्फ 10% टाइम ही आपको कुछ ना कुछ काम करना पड़ता है, या तो आपको ट्रेड लेनी है या एग्जिट करनी है, सिर्फ 10% टाइम ही इट, इट इज देयर। बाकी 90% of the time it is just waiting time. Because आप देख सकते हैं ना 9:30 मैंने एंटर किया था एंड अभी 11:33 हो रहा है। सो 2 घंटे से मैंने कुछ नहीं किया, मैंने अपना टारगेट डाला हुआ है, मैंने अपना स्टॉप लॉस डाला हुआ है। अब या तो मेरा टारगेट हिट होगा या मेरा स्टॉप लॉस हिट होगा, उसके बीच में I just have to wait patiently and let's see कैसा जाता है। अभी 11:30 हो रहा है, अभी मेरे पास कुछ टाइम और है बिकॉज 250 पे मैं एग्जिट करूंगा। 250 पे कुछ भी हो, मार्केट पोजीशन लॉस हो प्रॉफिट हो, आई इट डजेंट मैटर, 250 पे मैं एग्जिट कर दूंगा। सो 12 ओ क्लॉक अपडेट गाइस, अभी एग्जैक्टली 12:03 हो रहा है एंड जैसा आप देख सकते हैं फाइनली फाइनली कितनी देर बाद अब हमारी पोजीशन पॉजिटिव में आ चुकी है, बिकॉज जो मैंने 180 का सेल किया था वो अभी 163 पे आ चुका है। अभी प्रीवियस हाई के ऊपर वापस से मार्केट ने क्लोज कर दिया है, इसकी वजह से प्रीमियम काफी ज्यादा डिके हो चुका है, अभी 162 पे चल रहा है, जिसकी वजह से अभी 900 रुपीज के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। वेल लेट्स सी कैसा जाता है। 250 पे I will be exiting my trade, अगर मेरा टारगेट हिट हो या मेरा स्टॉप लॉस हिट हो। उसके अलावा अगर कुछ नहीं होता है देन 250 एग्जैक्टली मैं अपनी ट्रेड एग्जिट कर दूंगा। तब तक देखते हैं क्या होता है। अगर ये वाला लेवल जो है 40,935 का, अगर ये लेवल ब्रेक होता है देन डेफिनेटली एक बहुत अच्छा मूव आएगा banknifty में। और वहीं मैं आपको एक बार nifty भी दिखा देता हूँ। सो आप देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे nifty का भी चार्ट आप देख सकते हैं, जो ये वाला रेसिस्टेंस था 17,000।
फाइव हंड्रेड का उसके ऊपर क्लोज कर दिया है। So that is also a little positive news. ये भी थोड़ा बुलिश मूव दिखा रहा है nifty, जिसकी वजह से banknifty भी अब वापस से पूरी पूरी कोशिश करेगा ऊपर जाने की एंड होपफुली ऊपर जाए ताकि हमारा इसमें टारगेट बुक हो जाए। सो 250 हो चुका है, आ, सिर्फ कुछ ही सेकंड है 250 होने में। तो सबसे पहले मैं अपनी ट्रेड एग्जिट कर देता हूँ, उसके बाद फिर आपसे मैं बात करता हूँ। ये मेरी करंट पोजीशन है, तो इसको चलिए एग्जिट कर देते हैं अब, because 250 अब हो चुका है। और गाइस तो मैंने अपनी अब पोजीशन एग्जिट कर दी है, तो ये मेरी पोजीशन है, इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ मैं। सो रिफ्रेश करके देखेंगे तो 2900 आज पॉजिटिव क्लोज किया है। सो गाइस जैसा आप देख सकते हैं it was a pretty simple trade and बहुत सिंपल ट्रेड थी जो आज मैंने ली है। nifty banknifty दोनों का ही मैं आपको चार्ट एक बार साइमल्टेनियसली दिखा देता हूँ। बहुत सिंपल ट्रेड थी, लेकिन एंट्री तो आसान थी, लेकिन उसके बाद पूरे दिन ट्रेड ने बहुत ज्यादा परेशान किया बिकॉज वेटिंग टाइम बहुत ज्यादा था। बिकॉज 9:30 में मैंने ट्रेड ली थी एंड 250 पे मैंने एग्जिट की है। सो वेटिंग पीरियड बहुत ज्यादा था। बट यही कि कभी-कभी मार्केट हमारे पेशेंस टेस्ट करती है एंड वो ये कि आपको पेशेंस मेंटेन करके चलनी है एंड आपको रूल्स अपने ब्रेक नहीं करने। तो whole day I was just waiting for my target या मेरा stop loss and at the end हमने देखा कि 250 पे मैंने एग्जिट अपनी ट्रेड कर दी है एंड 2900 का प्रॉफिट हुआ है। So that's for today guys. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड कुछ सीखने को मिला हो आज की वीडियो से। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, मुझे कमेंट करके जरूर पूछें अगर कोई डाउट है तो। I will be more than happy to answer all your queries. So यही था आज के लिए। Let's meet in the next video then.